इस बार 24 लाग बच्चे सक्सस्थ भूली एक्जामेनेस न भी दिये पेपर लिक के मामला आया है सर कोई पेपर लिग रिखी चोबिस लाग बच्चों ने जो नीट की जो परिक्षा दी है उनके भविशक के साथ जो खिलवाड आज इस परिक्षा के दुवारा हुआ है उस पर एक जाँच होनी चाहिए CBI की जाँच होनी चाहिए उन्हीं बच्चों को ग्रेस मिला था और उन्हीं को री एक्जाम की ऑपरचुनिटी मिल रही है तो मुझे लगता है यहां पर एक्टी उक्वैलिटी का वाइलेशन है नमश्कार हेलो एंड वेलकम टू दा लीगल अबजर्वर आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है वनुज रस्तों की नीट के मामले में गड़बड़ी तो हुई है अब ये बात कंफर्म हो गई है कि जो कुछ भी नीट एक्जाम में चल रहा है वो नीट यानी साफ सुतरा यानी विश्वस निये क्रेडिबल नहीं है इसमें अब कोई शक्षुपे की गुझाइश नी है सुप्रीम कोट में आज जो नेशनल टेस्ट एजनसी है उसने अपने तरफ से ये सुप्रीम कोट को सूचना दी कि हमारी जो कमेटी नीट में जो धांदलियों को लेकर जो शिकायती आई हुई है जो पेपर लीग को ग् कंट्रिवर्सी आई है और पूरे देश में विद्यारतियों में छात्र शात्राओं के द्वारा जो अंदोलन चल रहा है एक तहल का एक तूफान मचा हुआ है राजनितिक दल भी उसमें कूच चुके हैं सुप्रीम कोट में पिटीशन की बार लगी वी है सुप्रीम कोट ग्यारा तारिक को ही जो एंटिए को कहा था के क्रेडिबिल्टी में डेंट आया है से एंटिटी प्रभावीत हुई है सवाल है आपको जवाब देना पड़ेगा तो एंटिए हील गया था इस से पहले एंटिए डिनायल मोड में था नही नहीं सब कुछ ठीक है यह एक बैंक और विडिया वाले मामले में, इलेक्शन बॉन्ड वाले मामले में, और EVM वाले मामले में, Form 17C वाले मामले में, जो भी देश की स्वतनतर संस्थाएं हैं, उनका यही पैटर्न है. पहले तो मना कर दो कि कि नहीं, सब ठीक है, कुछ नहीं हुआ, डिनाय कर दो. और एकदम सब सब कुछ ठीक है, जब मामला अदालत में जाए, तो वहां भी पहले कोशिश करो, कि नहीं ठीक है, लेकिन जब अदालत नोटी सी शू करे, आप बाबारामदेओ के मामले में देख लीजिए, पतंजली के मामले में देख लीजिए, एडूटीजमेंट के मामले में देख लीजिए, पूरी एक लंबी लिस्ट आपको मिल जाएगी, जहां यह इस पश्ट हो देश को बताओ ही मत, denial mode पे चले जाओगे, नहीं, सब कुछ ठीक है, सुप्रीम कोट के pressure के बाद, चुकि अब मामला पहुचा हुआ है, और एक के बाद एक देश बर में इतनी सारी petitions की बाड़ा आई भी है, तो कितनी चीज़ चुपाएंगे अब, तो आखिरकार NTA ने माना, और अब क्या होगा, अब NTA ये कह रहा है कि हमने 11, 12, 13 जून को हमारी जो समीती है, जिसको हमने जाँच का वो दिया था, जाँच के लिए जो एक समीती गटित की थी, हाई पावर कमिटी थी, उसने उसकी विश्वसनेता और उसकी निश्पक्षता को लेकर भी सवाल हुए थे, क्योंकि वो जाँच में अपने ही टेर्मेन को इन्होंने मुका दे दिया था, लेकिन अभी उसको एक तरफ रखते हैं, आज उस समीती ने भी ये माना, कि हाँ जो ग्रेस मार्क 1563 जो केंडिडिट हैं, जिनको ग्रेस मार्क दिये, 70-80 के करीब इस तरह के आरोप लग रहे हैं कि प्रती चातर को 70-80 ग्रेस मार्क इदाधार पर दे दिये गए, टाइम लोस के बेसिस पर हैं, अब उसका उन्होंने हवाला दिया है सुप्रीम कोट के सामने, किसाब पहले एक दिशा पंचाल वाला मामला था, उसमें सुप्रीम कोट की ग चातर चात्राओं को, यानि परिक्षार्थियों को, जो कंटेस्टेंट थे, जो अपीर होते एक्जाम में, उनको ग्रेस मार्क देना ठीक नहीं था, तो उसकी जगे, जिस आधार पर, जिस फॉर्मिले पर उनको दिया, वो ठीक नहीं था, बचे वे कोश्चन के दार पर के वो चाहें, तो री-टेस्ट, यानि दुबारा से परिक्षा में अपीर हो सकते हैं, इनके लिए एक अलग से विशेश परिक्षा आईजूइत की जाएगी, जिसकी संभावी तारीक 23 जून बानी गई है, बताई गई है, NTA प्रस्ताव रखा है, और अगर इन में से, इन 1563 चाहता है, जो उसके मूल मार्क आए होंगे, जो उसके उरिजिनल मार्क उसको मिले होंगे, बिना ग्रेस मार्क के, पांच मही को जो एक्जाम हुआ था, उसमें जितने भी उनको मार्क मिलेंगे, वो उनको दिये जाएंगे, यानि कि परिक्षा दुबारा होगी, 1563 की, 23 ज उनको इसका रिजल्ट आजाएगा, ताकि छे तारिक से जो काउंसिलिंग शुरू हो रही है, उस पर कोई असर ना पड़े, अभी काउंसिलिंग को तो रोका नहीं है, सुप्रिम कोट ने, हाला कि कहा है, कि ये सारे इशू बाकी जो मुद्दे उठाए गए है, ये पर लि अधियारतियों की बात है, देश भर में अंदोलन, देश भर में 20-20 से ज़्यादा, अलग-अलग स्टेक होल्डर्स ने कोट के सामने अपनी याचिकाय लगाई है, अलग-अलग हाई कोट में, सुप्रिम कोट में याचिकाय बिखरी पड़ी है, अभी जिन याचिकायों के हुए कोट ने फिलहाल, आज जो उसने बात क delivery, जो उसने 11 जून को कोट ने आदेश दिया था, ये 10 जून को ये आजचिका 4 जून को रिजल्ट आने से पहले, एक जून को जो दाखे लिए ती उस पर था, तो उसके अधार पर NTA से जवाल जबाब मानगे ज़े थे, NTA ने NTA से कहा गया था, उसको notice issue किया गया था, 8 July को अभी NTA को अभी बाकी भी अपना विस्तरत वो देना है, आज जो जानकारी NTA ने दी है, उसके अधार पर court ने उस issue को जो 1563 विद्यारतियों को grace mark वाली बात थी, वो issue तो आज address कर दिया, अब उस पर court ने काया कि बाकी जो मुद्दे हैं वो open रहेंगे, उन पर 8 July को, जो regular bench के सामने जब ये मामला उठेगा, तो जो जितने भी खुलेवे मुद्दे हैं उन पर वहाँ भात होगी, इस बीच इस विवाद में entry हो गई है, राजिनितिक तो, राजिनितिक दल तो पहले ही कूच चुके थे, कांग्रेस कहचो की थी, राहूल गांदी जी, प्रियंका गांदी जी, आम आदमी पार्टी, दूसरे विपक्षी दल, वो पहले ही अपनी मन्शा, अपना इतराज अपना विरोध दर्ज करा चुके थे, सरकार पर सवाल खड़े कर चुके थे, सवाल की पूरी, पूरी की पूरी जो परिक्षा पद्दती है, जिसमें बड़े पैमाने पे, पेपर लीक को लेकर, नकल को लेकर, शिक्षा माफिया को लेकर, सवाल उठी रहे हैं, अलग-अलग जगे हमने देखा, अलग-अलग तरे के पेपर, अलग-अलग राज्यों में, वो सब के सामने हैं, तो उसको लेकर तो एक बात लगातार, एक विवात लगातार खड़ा ही हुआ था, लेकिन एलक्षन के वज़े से, जनल एलक्षन के वज़े से, थोड़ा था, वो बैक सीट पे चला गया था, अब वो जैसे ही अब परिस्तितियां बदली भी हैं, आज, अलाकि नए जिशिक्षा मंत्री, जो जिन्होंना भी शपत लिए, अलाकि मंत्री वही हैं जिनके पास पहले थे, दर्मेंदर पदान जी, उन्होंने और जो दूसरे एक राज्य मंत्री उनके साथ जुड़े हैं, जैन्त शौदरी जी, दोनोंने आज इस मामले पे एक ओफिशल बयान दिया, जो घटना हमारे सामने आही, निश्चित रूप में दोशियों को उसमें दंद दिया जागा, लेकिन मैं विद्यार्थियों को मुख्यत और अभिवाबों को आश्योस्त करना चाहूँगा, भारत सरकार और उसकी इंस्टूमेंट NTA कमिटेड है बच्चों को ट्रांस्पर इस बार 24 लाग बच्चे सकस्ट गुली, एक्जामेने सन दिया है, जो पर लिखार में अरेस्ट हुआ है, दिल्ली में अरेस्ट हुआ है, जो पर लिख को गटना की कोई पुक्ता प्रमान नहीं है, ऐसा कुस कोट के सामने आएगा, निश्चित रूप में हुआ है, अजी जाला है, कोई प्रमान है क्या, कोई प्रमान नहीं है, कुछ जो 1550 बच्चों के लिए जो एक मॉडल अपनाया गया था, वो भी कोट रेकोमेंड़ एक मॉडल था, लेकिन उसमें से कुछ आना मोली चाहिए, उसके उपर लिख एक अधेड़िक कमेंटी बाइट गये है, उ उनोंने रेकोमेंड़ सेंदिया, उस सारा दलील अभी अभी जो हम चप्चा कर रहे हैं, कोट की सामने कोट की फैसला को आने जीए, उनका रिटेस्ट होगा, उसको हम इंपलिमेट कर रहे हैं, उसको कमिरता से थे, जो आप पुरा जान करेंगा हो, आप पताइए, जो आप तो एक तरफ मंत्री जी कहा रहे है कि कोई NTA में लीक नहीं हुआ है सब कुछ ठीक है जाहिर बात है सरकार तो यही कही कि सरकार इतनी बड़े दिल वाली तो है नहीं यह सरकार कि यह स्वीकार कर ले क्योंकि यही मंत्री जी पहले थे चुनाऊ से जाने से पहले विवस्ता यही थी और उस पे कुशन मार्क उटी रहे थे तो विपक्ष का तो हमला और धारदर हो गया और यह बात पड़ी सपश्ट थी कि आने वाले सदन में जो अब यह 24 तारिक से मांसून सत्र शुरू होगा उसमें बहुत सारे मुद्दे घूंजेंगे जिन में से एक प्रमुक मुद्दा यह भी है कांगरिस ने पहले ही अपनी मंचा इसपश्ट कर दी है आज भी कांगरिस के जो एक प्रवक्ता है गौरव गोगई जो एनस्यूआई के भी निता है उन्होंने प्रेस कोंफरेंस करके कहा कि इसमें सीबी आई की जाच होनी चीए पूरी प्रक्रिया की जाच होनी चीए और उन्होंने बता दिया है कि विपक्ष के इरादे क्या है विपक्ष इस मामले को ऐसे नहीं चुड़ेगा 24 लाग बच्चों ने जो नीट की जो परिक्षा दी है उनके भविश्य के साथ जो खिलवाड आज इस परिक्षा के दुवारा हुआ है उस पर एक जाच होनी चाहिए CBI की जाच होनी चाहिए CBI के इस जाच पर आज शिक्षा मंतरी प्रधान जी चुप अगर वो NTA के लोगों को बुलाएंगे वो तो बोलेंगे कि हाँ सर सब ठीक है और इस जवाब से वो संतुष्ट है क्या उनको वो वोईस रिकॉर्डिंग नहीं मिला जिसमें एक कोचिंग सेंटर के एक्जाम सेंटर के मालिक ने कहा कि 30 लाग लो 30 लाग दो और पेपर ले लो तो जब जाच हुई ही नहीं कौन सी जाच के आधार पर उन्हों ये बात रखी हमें भी तो बताएं उन 24 लाग बच्चों को और उनके माताओं और पिताओं को जानने का ये अधिकार है कि कि इस आधार पर शिक्षा मंत्री इस नतीजे पर पहुंचे वही रवाया हम सरकार से देख रहे हैं जो पिछले 10 साल से देखी कोई विफलता हुई, कोई चूख हुई, कोई लापरवाही हुई दे एदुकेशन मिनिस्टर विदाओं कंडुक्टिंग अनी इंक्वाइरी आस बिफली इंक्वाइरी हैंग पराफन इंक्रेद कर एदू अच्छ जब आख बिएकरップ बिए को सूब उख़ख़एकि अने इंक्वारी नवरे टन त Beim अपड परिय्सित थैंग तो सुप्रीम कोट की जो बैंच, वेकेशन बैंच जस्टिस विक्रमनात और जस्टिस संदीप मेता की वेकेशन बैंच जो सुनवाई कर रही है नीट के मामलों की उसमें यूनियन गौर्मेंट की तरफ से केंदर सरकार की तरफ से जो एड़ोकेट कनू अगरवाल पेश्वी उन्हों ने अपना बयान रिकॉर्ड कराया और जानकारी दी सुप्रीम कोट को के सरकार ने कमेटी गटित की, मंतराले ने इस पूरे मामले की जानकारी ली, मंतराले इस पर निगा रखे हुए, मंतराले अपने इस तरफ से चानमीन और तफशिष करा रहा है और अभी जो फेसाई एक decision लिया गया है वो यह है कि 1563 जो student है जिनके उपर आपत्ती उठाई जा रही है grace mark को लेकर इनका retest कराया जाएगा तो काफी लंबे से हमें से हम लोग लड़ाई लड़ाई थे कि पहली साथ पहली बार grace से री एक्जाम ना दें और जिनके original नंबर थे वो इनके रह जाएंगे grace वाले नहीं रहेंगे बड़ाई दो मुद्देस के अंदर open रहे गए पहला वो बच्चे जो मानी हाई कोट नहीं पॉच पाये कि उनका समय का नुक्सान हुआ है उनको तो यहां पर कोई option नहीं मिला स दूसरी बार जो माने हाई कोट पहुचा है जिनका समय का नुक्सान होना जिनको grace number तो बाकी लोग कोई window ने खुली है यहां पे चीज है जो फेर नहीं लग रही है दूसरी चीज यह लगती है कि जब NTA कुद अग्री कर रहा है आ जाके कि हमने 1563 स्ट्ट को जो grace दिया वो credit की भी बहुत ज्यादा requirement क्योंकि वो खुद agree कर रहे हैं कि यह चीज गलत हुई और last seven days वो बिल्कुल नहीं अग्री कर रहे थे बड़ा आज उन्हें ने यह चीज मान लिए करते केस था उसमें मानिय सुप्रीम वोट ने कहा कि वो केस बुल्कुल खुला हुआ है उसके अगली सुनवाई होगी और आज मानिय सुप्रीम कोड में जजज ने पहली बार ये भी बोला कि मान लेते हैं काउंसलिंग हो गई मान लेते हैं बच्चों का एडमिशन हो गया क्या आप लोग इस मामले को उठाएंगे सुप्रीम कोड के समख कि अभी विंडोज खुले हुए हैं अभी रिव्यू करते हैं देखते हैं ओर्डर क्या आता है उसके बेसिस पर क्योंकि जो मुद्दे खुले हुए हैं उन पर कैसे आगे अप्रोच करना है लीगली विल ट क्या हम परिक्षाओं को भी फ्री एंफेर नहीं करा सकते हम बात करते हैं टेक्नोलोजी की अभी देश में वह डिबेट चल रही है इवी एम वीवी पैट चुनाव आयोग अब मतब हर सस्था के साथ यह होगा एडी सीबी आई सीबी आई सीबी सी इस चली रहा है बाकी सार किन दिन कराया गया कि सिपाई भरती के मामले में दूसरे किन किन मामलों की रेलवे के सब हर परिक्षा के मामले में तो यह निकल के आ रहा है कि पेपर लीक है और गनाईज माफिया है पूरा एक शिक्षा किस तरह से हम अपने देश के भविश्य को क्या यह देना चाहते है कैसे बरुसा दिलाएंगे हूँ तो यह जो सारी बात है ना खाऊंगा ना खाने दूँगा चोंकिदार यह सारी बात जो फिर कमजोरी दिखाई देती है ना इनमें खोकलापन तो ने जर आता ही कि हम जो रूट है जो fundamental हैं बड़ी बड़ी बाते कर रहे हैं हम विष्व को ग्न देने की बात कर रहे हैं विष्व की तमाम बाते कर रहे हैं लेकिन जो हमारा अपना बविश्य है हम यूट्यूबर से बात करते हैं हम उन्हें नए ने innovation को हम encourage करने की बात करते हैं Start-up economy की बात करते हैं competitive economy की बात करते हैं तो कैसे वो धरातल पे दिखाई देगी, कैसे वो धरातल पे उस पर यकीन किया जाए, जब जो fundamental है, कि हमारे बच्चों के carrier के साथ जो जुड़ी वी चीज़े हैं, अगर हमारी वो सस्थाएं भी ठीक से काम ना कर पाएं, उनके पास ये शमता ना हो, कि हम एक full proof system evolve कर सकें, कि mechanism evolve कर लें, ठीक है, हमारा देश बहुत बड़ा है, इतने बड़े पैमाने पर बहता है, लेकिन क्या इतने बड़े पैमाने पर टेस्ट कराने का हमरे पास समर्थ नहीं है, क्या हम को यह ऐसी प्रणाली नहीं बता सकते हैं, जो जबाब दे हो, accountable, responsive हो, यहां आप घूमते रहिए, NTA को लेकर के देखिए, बच्चों के अंदर कितना गुसा है, इतने तरह की इसमें confusionस हैं, जिनसे एक चीज समझ में आती है, कि चीजे साफ नहीं है, जो हमारी test agency है, उसकी शमता पर, उसकी समर्थ पर, क्योंकि पहले, एक बड़े सवाल खड़े होते हैं, क्योंकि पहले आप देखिए, अगर आप नोट करें, कि कैसे यह चीजे आगे आई, तो आपको नदर आएगी कि पहले उस संस्था के जो जिमिदार लोग हैं, जो संस social media पर इसका व्यापक, सारे TV channels पर उठाके देख लिए, social media उठाके देख लिए, आपको मालूम चल जाएगा, कि कितना अंदोलन, कितने उद्वेली थे लोग, और इसका politics से कोई लेना देना नहीं, ये देश की image का, देश की capability का, हम जो बाहर की बात कर रहे हैं, अंदर से ह कितने मजबूत हैं, क्या हमारा system responsive है, क्या हमारा system free और fair है, क्या ये जो हम बाते करते हैं बड़ी-बड़ी, इनके हमारे जो भी हुकमारान है, हमारे जो हमारे जो हुकमरान है, जो हमारे माननिये परमात्मा के शिकर पुरुष, अफदार पुरुष, परदान मंत्री, जो ह हर चीज में उन्हीं की गारेंटी लगी रहती थी, हर चीज में बच्चों से मन की बात करते हैं, तो क्या इस बार वो बच्चों के मन की बात सुनने आगया है, क्या उन्होंने कोई इस बारे में वो लिया, वह तो हर छोटी से छोटी गटना पर भी उनका बयान आता है हर छोटी जी बात पर वो खुद एक CEO की तरफ से CEO की तरह से एक्टिवेट रहते हैं बिल्कुल तो क्या उनको नहीं इस मामले में विक्तिकतरुची लेकर के देखना चीए कि हम कैसे इसको इंशूर करें अब ये सवाल ये मांग ये जो मैंने बात कही है ये देश में अगर लोग उठा रहे हैं तो क्या गलत कर रहे हैं तो इस वाफ़ावी ग्रूप से उठेंगी बाते ये तो उठेंगी बाते और इसका जवाब देना ही पड़ेगा ये मामला यहां रुकेगा ने आठ जुलाई तक अभी इसमें और भी कई मोडाएंगे अभी भी जो सवाल बच्चों के और विवाओं के के मन में है कि ये जो पुरी प्रक्रिया है जिसके लिए उनका सपना है केरियर है कि क्या ये मुकमल होगी अभी वो क्या करें काउंसिलिंग होगी तो वो काउंसिलिंग कितनी स्थाई होगी क्या उसके बाद एक्जाम कैंसल होगा ऐसे आशंकाएं सभी के मन में है और बहुत स्वाभाविक है इसमें आमूल चूल परिवर्टन की जरूवत है ताकि हमेशा के लिए हमेशा के लिए इस तरह की जो आशंकाएं और डर है जिसके बारे में सुप्रिम कोट ने कहा भी कि अभी हम प्रक्रिया कैंसिल नहीं कर रहे हैं किसी को डरने की आफशक्ता नहीं है हम काउंसिलिंग जारी रखेंगे लेकिन इसमें जो दोनों तरह के तरक आ रहे है एक तरकी आ रहा है कि उन बच्चों का क्या है ये 1565 जो बच्चे इन में कुछ जैन्मेन केस होंगे क्योंकि ये तो नहीं माना जा सकता कि सारे ऐसे होंगे लेकिन दूसरी तरफ के तरकों को असुकार भी निखिया था सकता तो बड़ी अजीव सी धर्म संकट की नyt Начatust की इस्तिति है कि किस की बात को सच महने किस की बात को नहीं कि क्योंकि बच्चों के विश्यचे जुड़ा है अब इसमें पेपर लीक हुआ है तो कितने लोगों को लीक हुआ है 2015 का भी लोग उधारन कोट कर रहे हैं कि जब 2015 में जो ओल इंडिया प्री मेडिकल टेस्ट है उसका पूरा का पूरा टेस्स इसी तरह से 41-43 मामलों के लीक होने की बात आई थी और फिर उसमें इसी तरह की प्रक्रिया के बाद ये मालूम चला ये कबूल किया किया कि हाँ आज भी अदालत ने जैसा अलग पांडे बता रहे थी कहा है और उनके वकील भी बता रहे थे कि उन्होंने कहा है कि हमारे पास रिवर्ट करने का तो पूरा आउप्शन है तो आप सोचिए इस देश में जहां इस तनाव से परिक्षा के कैरियर को ले करके मिडल क्लास के ज इस तरह से काम कर रही है यह समझना ही बाहर है समझ से बाहर है तो आप इस सब के बारे में क्या सूचते हैं क्या आपकी सोच है किस तरह के रिस्वांस की आप उम्मीद करते हैं देश से देश की सरकार से देश की एजुकेशन मिनिस्ट्री से और नय पालिका से लिगल ऑज सुस्तिती की जो भी जानकारी होगी आप तक पहुंचाएंगे। बने रहे हमारे साथ नमश्कार।